नमस्ते भारत, नमस्ते किसान। मैं गणेश किसान फिर से आप लोगों के बीच में किसान पाठशाला प्लेटफॉर्म पर आज हूँ यावल तहसील बामनोद। किसान मित्र जुड़े हुए हैं किसान पाठशाला के साथ में। भैया राम राम, आपका परिचय बताइए, हम लोग कहाँ पर हैं?
राम राम। मेरा नाम योगेश अनिल जावड़े, मैं बामनोद से हूँ, यावल तालुका जळगा जळगाव जिला। मैंने जी नाइन के पौधे पौधे लगाए हैं अभी, Reva G-9 के।
Reva G-9।
बहुत अच्छा पौधा है और क्वालिटी भी अच्छी है। चार तीन पान थे।
नहीं, चार से पाँच पत्ते होंगे।
चार से
अगर मैं बताऊं आपको, ये देखो हर पौधा,
हाँ चार पाँच
एक दो तीन चार, ये पांचवा पत्ता।
पाँच।
लगाया कब है ये, कितने दिन हो गए?
अभी कल ही लगाए हैं,
मतलब दो, ये दो दूसरा दिन है आज लगाने में।
दूसरा दिन है आज।
मतलब अभी जो पौधा आया था एज it is ऐसे ही आया था पूरा।
हाँ बराबर ऐसे ही चार पाँच दिन हो, हो गए आ गए थे।
मैं अगर दिखाऊँ आपको किसान मित्रों को। हम्म हम्म हम्म
बारिश नहीं थे तो लगाए नहीं थे अभी।
ओके ओके। एक पंद्रह से सोलह तारीख पौधा आया था और कल आपने लगाया, मतलब चार से पाँच दिन रखने के बाद आपने पौधा लगाया।
हाँ
ये अच्छा काम किया आपने।
पौधा लगाया है।
हर किसान को समझना पड़ेगा कि पौधा तो आ गया है, लेकिन उस हिसाब से टेम्परेचर काफ़ी है अपने इधर, तो दो चार पाँच दिन रखकर आप पौधा लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं।
बराबर
अगर बारिश कंटिन्यू चालू है तो बारह से चौबीस घंटे रखना है, फिर कंटिन्यूस पौधा लगाना है।
बराबर। अभी पौधा लगाने के बाद बारिश गिर गई थी इस पे।
ओके, अभी जर्मिनेशन मतलब हर अभी देखने में ही पौधा अगर देखोगे तो एकदम पोगा वगैरह जो सेंटर पोगा है एकदम टाइट अवस्था में, मतलब पौधा सेटलमेंट हो रहा है, सेट हो रहा है यहाँ पे।
हाँ बराबर सेट हो रहा है।
और पानी भी कंटिन्यूसली आपने लगा दिया है, लेकिन नाली में लगा है भैया तो ये समझना पड़ेगा थोड़ा वाटर मैनेजमेंट का ध्यान रखो।
हाँ। वाटर मैनेजमेंट
ज़्यादा पानी अगर दिया तो पौधा रिलीज़ होना शुरू हो जाएगा।
बराबर।
ये आपको देखेगा आठवें दिन पत्ता पीला होना और पौधे का रिवर्स होना, ये देखना देखने से पहले ही वाटर मैनेजमेंट करना है।
अच्छा।
अभी इसमें नाली में लगा है तो कम से कम एक ही घंटा पानी देना है, इसके अलावा पानी देना नहीं है, क्योंकि नाली में पानी डंप होता है, हवा नहीं लगती है तो पानी बाहर नहीं निकलता है, मतलब जड़ों के पास वापसा कंडीशन नहीं बनती है।
एक डेढ़ घंटा। बराबर
तो पानी पौन घंटा या एक घंटा बस, इसके अलावा नहीं, डायरेक्ट बंद कर देनी है ड्रिप।
बराबर। चलेगा
और ड्रिंचिंग शेड्यूल वगैरह एक महीने तक जो Bkisan से आया हुआ है वो फॉलो करना है।
चलेगा। वो पहली ड्रिंचिंग तो हो गई।
अभी गुड़ गोबर गोमूत्र की जो ड्रिंचिंग बोली है वो ड्रिंचिंग आप करवा दीजिए पौधे के तने के पास, ताकि बायोमास कार्बन भी रहेगा और कवरिंग भी बना लेगा वो।
हाँ अभी कर रहा। अच्छा
ठीक है, ओके, thank you Bharat, नमस्ते।
चलो thank you.
हर पौधा अपने आप में आपको दिख रहा होगा, पौधे अभी दूसरा दिन है, लेकिन ये नाली में लगाने वाली सिस्टम काफ़ी गड़बड़ है कि किसान मित्र इसको नहीं अडॉप्ट करे, पौधे को देखे खाली और किसान को समझे कि बामनोद में पौधा लगा है। पौधा इस बेड के ऊपर लगना चाहिए। अगर नालियाँ ये बनाई है ना तो पौधा इस बेड के ऊपर लगना चाहिए, ताकि यहाँ पे पानी टप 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 गिरेगा ना तो ये एयर कर्टन यहाँ से पानी बाहर लीच होगा, मतलब नीचे से साइड से किनार से हवा लगेगी तो पानी ऊपर स्प्रेड होगा। और पौधे के जो बोल है, जहाँ रूट बॉल जो जिसे बोलते हैं अपन, वहाँ पे वापसा कंडीशन बन बनेगा तो पौधा अच्छे से भागेगा। इसमें पानी डंपिंग की काफ़ी शिकायतें आती है, तो अगली बार से ध्यान रखना है भैया, कभी भी आप पौधा लगाओ तो बेड के ऊपर लगाओ। आपने बेड बना के रखा है, ये बेड भी है, ये आपके पास जो अभी दो फीट से ढाई फीट का ये सरफेस दिख रहा है ना, ये बेड है।
बेड बना के।
इसको सेंटर में ना, इसके ऊपर ही ड्रिप डालो और इसके ऊपर पौधा लगाओ, ना कि नाली में लगाओ। ये किसान को समझना पड़े, नाली गड़बड़ है।
हाँ ना हाँ ना।
ज़्यादा बारिश अगर हुई अभी दो चार दिन में तो पानी कहाँ रुकेगा? नाली में।
नाली में।
नाली में पानी रुकेगा, पौधे का अभी मैच्योरिटी नहीं आई है, पौधा अभी ऊपर उठने के कगार पे है और पानी पचपच हुआ तो क्या होगा?
पौधा खराब हो जाएगा।
किसान के क्वेश्चन में ही किसान का आंसर है, लेकिन किसान समझ नहीं सक समझ नहीं रहा है या समझने की चेष्टा नहीं कर रहा है, तो ये चीज़ें गड़बड़ है।
बराबर।
जैसे ये डबरी बन रही है पानी की, जहाँ डबरी बनी, जहाँ बासा पानी बना, वहाँ रूट बॉल नहीं काम करेगा, मतलब रूट अच्छे से काम नहीं करेगी, वापसा कंडीशन नहीं रहेगा, चिप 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 में काम नहीं करेगा पौधे के रूट।
बराबर बराबर।
फिर पीला पत्ता होना, सेंटर बोंगे नीचे जाना, ये समस्या आपको पौधा लगाने के 20 से 22 दिन के बाद समझ में आती है। तब फिर आप बोलते हो कि यार ये कंपनी का पौधा लगाया ना, उस कंपनी का पौधा लगाया नहीं, ये लगाया। आपको समझना है कि हमें कौन सी भी कंपनी का पौधा लगा रहे हो तो उसके लगाने की थीम आपको समझना है। नाली में कतई कभी भी पौधा नहीं लगाना है, ये हर किसान ध्यान में रखे और अगली बार भी आप गलती नहीं करें।
नहीं अगली बार से नहीं करूँगा।
हाँ ठीक है, ओके, thank you भाई, राम राम।
राम।